नमस्कार, स्वागत है आपका Sangeet Planet पे। आज से पहले हम ये कभी नहीं कहे होंगे, लेकिन आज हम ये कह रहे हैं, इस वीडियो को जितना शेयर कर सकते हैं आप उतना शेयर करिए, क्योंकि ये वीडियो जितने भी संगीत के अभ्यर्थी हैं, जितने भी संगीत से जुड़े लोग हैं, वो सभी लोगों के लिए ये पर्टिकुलर वीडियो काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है। क्योंकि 11 साल 12 साल के बाद आपका स्टेट एग्जाम आया है और कई लोग ये जो कंफ्यूजन है आपका 10वीं 12वीं और प्रभाकर को लेके, कई लोग इसके वजह से फॉर्म जो है वो गलती फील कर रहे हैं, कई लोग इनमें काफी ज्यादा कंफ्यूज हैं। तो आप इस वीडियो को बहुत ज्यादा फैला सकते हैं, शेयर कर सकते हैं और करिएगा, हमसे ज्यादा आप लोग शेयर कर सकते हैं, क्योंकि हमसे इस पर्टिकुलर चैनल से, हमारे एप्लीकेशन से बहुत ज्यादा लोग जुड़े हुए हैं और वो पर्टिकुलर लोग बहुत सारे ग्रुप में होंगे। तो जो भी आपके पास संगीत का ग्रुप होगा, आप में हर एक आपके पास ग्रुप होगा ही, वो सारे ग्रुप में इस वीडियो पर्टिकुलर वीडियो को शेयर करिएगा, क्योंकि बहुत ज्यादा कंफ्यूजन है। और आगे बढ़ते हैं, देखते हैं चीजों को। ये सारी चीजें आप जानते हैं कि हमारे एप्लीकेशन Shiksha Planet पे क्लासेज जो है वो चल रही हैं। बीपीएससी का और Bihar STET का कंबाइंड कोर्स चलाया जा रहा है, जिसमें बिहार और बीपीएससी और Bihar STET अभी जो क्लासेज जा रही हैं बीपीएससी के लिए जा रही हैं विशेष तौर पे, क्योंकि एग्जाम जो है 24-25 से है। जैसे इसका एग्जाम खत्म होता है तुरंत हम Bihar STET पे कन्वर्ट सारी चीज़ों को करेंगे। तो ये कंबाइंड कोर्स है मात्र 499 में, जिसमें Bihar STET और बीपीएससी दोनों के लिए क्लासेस चल रही हैं। जैसे ही बीपीएससी का एग्जाम खत्म होता है, सारा जो कंसंट्रेशन है वो Bihar STET पे रहेगा। चलिएगा देखिएगा, फुल जो संगीत का Syllabus, इसमें सारी चीजें कंप्लीट कराई जा रही है। एक एक लेक्चर के आपको नोट्स दिए जा रहे हैं, टेस्ट कंडक्ट कराए जा रहे हैं, पाँच से ज्यादा से ज्यादा आपको एमसीक्यू दिया जाएगा। पिछले वर्ष के जो प्रश्न हैं जो कि डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम में आपसे पूछे जाते हैं, जैसे यूपी का एग्जाम हो गया, केवीएस का एग्जाम हो गया, दिल्ली का एग्जाम होगा हो गया। तो एक बेहतरीन स्टडी मटेरियल, बेहतरीन प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के साथ यहाँ पे सारी चीजें आपको मिल रही हैं। कैसे ज्वाइन करना है, Shiksha Planet application play store से डाउनलोड करना है और वहां पे आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, बाकी डिस्क्रिप्शन में हमारा कॉल नंबर, संपर्क नंबर, सूत्र भी दिया गया है, तो आप वहां से कॉल हमें कर सकते हैं। सारी जो प्रॉब्लम है ना इस पर्टिकुलर चीज पे आ रही है। कई लोगों के पास बीए की डिग्री नहीं है, वो ग्रेजुएशन अपना बीए नहीं किए हैं और ग्रेजुएशन के समान माने जाने वाले आ, कुछ डिप्लोमा टाइप डिग्रियां किए हैं, जिसमें सबसे एक फेमस डिग्री है आ, प्रयाग संगीत समिति का, इलाहाबाद का। और यही सबसे बड़ी जो चीज है वो इस कंफ्यूजन का गलत फॉर्म फिल होने का कारण बनी हुई है। क्या कारण बनी हुई है कि सबसे पहले इस बात को समझिए, ये कोई आपकी ग्रेजुएशन की डिग्री नहीं है। सबसे पहली बात, क्या लोग कहते हैं कि अगर कोई लोग यहाँ पे सिक्स ईयर कर लिए हैं तो इसको प्रभाकर कहा जाता है। और कई लोग कहते हैं कि ये सिक्स ईयर में बीए हो जाता है। हमने बीए किया है प्रयाग संगीत समिति से, और ये गलत है। ये आपका बीए नहीं है, ये बीए के सामान्य माना जा रहा है, उसके अर्हता में माना जा रहा है। ये जो सर्टिफिकेट है ये बीए नहीं है। ग्रेजुएशन का सर्टिफिकेट वही मान्य होता है होता है जो कि यूजीसी द्वारा द्वारा अप्रूव हो। बात को समझिए, जैसे आप बिहार बोर्ड से अगर टेंथ ट्वेल्थ किए होंगे तो बिहार सरकार, बिहार बोर्ड जो है उसको प्रमाणित करती है। किसी अदर स्टेट से किए होंगे, यूपी से किए होंगे कई लोग, तो यूपी सरकार जो है उसको प्रमाणित करती है। सीबीएसई से किए होंगे तो सीबीएसई बोर्ड उसको प्रमाणित करती है। इसी तरीके से जो आपका बीए का सर्टिफिकेट होता है, ग्रेजुएशन का जो आपका डिग्री होता है, उसको यूजीसी, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, एक कमीशन बनाया गया है जो उसको प्रमाणित करती है। ये जो आपके पास सर्टिफिकेट है किसी तरीके से बीए का सर्टिफिकेट नहीं है। तो सबसे पहले जो जो लोग आप इसको बीए कह रहे हैं, बीए कहना सबसे पहले बंद कर दीजिए, उसी की वजह से बहुत सारा कंफ्यूजन हो रहा है। ये बीए नहीं है, ये आपके बीपीएससी में माना जाएगा अगर वहां पे टीजीटी की वैकेंसी आएगी, ये आपके Bihar STET में माना जाएगा, लेकिन ये बीए का सर्टिफिकेट नहीं है। दूसरा सबसे बड़ी कंफ्यूजन क्या हो रहा है, जब आप फॉर्म fill कर रहे हैं तो दो तीन ऑप्शन है, वहां पे मैं एक एक करके जिक्र कर रहा हूं। पहला क्या है, पहला है टेंथ, दूसरा क्या है, दूसरा है ट्वेल्थ, हाई स्कूल और इंटरमीडिएट। यहां पे कई लोग क्या गलती कर रहे हैं कि टेंथ में तो अपना वो हाई स्कूल का सर्टिफिकेट लगा दे रहे हैं, मार्कशीट लगा दे रहे हैं। अब हाई स्कूल कहीं से भी आप लगा सकते हैं, Bihar board, UP board, CBSE board या अदर स्टेट। यहां पे क्या कर रहे हैं, ये ट्वेल्थ वाले पे यहां पे फोर्थ ईयर अपना प्रयाग संगीत समिति का लगा दे रहे हैं। गलती है, इस तरीके से नहीं करना है आपको। आप जो आपका एकेडमिक वाला है नाइन टेंथ ट्वेल्थ वाला, जो आपका ट्वेल्थ में आपने बोर्ड एग्जाम दिया है, ट्वेल्थ में जो आपने बोर्ड एग्जाम दिया है वो सर्टिफिकेट यहां पे लगाना है। भूल कर भी आप अपना फोर्थ ईयर का प्रयाग संगीत समिति का ना लगाएं, कृपा करके इससे बचें, ये गलत चीज है, यही सही चीज है। आप कई लोगों के कई लोगों का कॉल हमारे पास आया जो कि कह रहे हैं कि हमने फोर्थ ईयर में ये लगा दिया। अब जो लगा दिए हैं उनके लिए तो मैं कुछ नहीं कर, कह सकता हूं। अगर कुछ करेक्शन का ऑप्शन आया तो ठीक है, वरना ये चीजें गलत हैं, इससे आपका फॉर्म भी रिजेक्ट हो सकता है, पॉसिबिलिटी है। टेंथ और ट्वेल्थ में आपको अपने एकेडमिक का जो अपने बोर्ड का एग्जाम दिया है वो टेंथ और ट्वेल्थ में लगाना है, ध्यान रखिएगा। अब और ये कहां लगाना है, आपके बीए में लगाना है, जहां पर आपका मांग रहा स्नातक करके मांगता होगा, जहां पर आपके बीए का डिग्री का सर्टिफिकेट मांग रहा है। और जब ये आप लगाएंगे तो वहां पे दो चीजें मांग रहा है। क्या दो चीजें मांग रहा है? पहला चीजें मांग रहा है आपका आ, सर्टिफिकेट, एक जगह आपका सर्टिफिकेट मांग रहा है और दूसरे जगह आपका मांग रहा है marksheet. जरा समझिएगा, एक जगह सर्टिफिकेट कह रहा है और दूसरे जगह marksheet कह रहा है। अब कई लोग इसमें भी कंफ्यूज हैं। देखिए, अगर आपके पास ये दोनों नहीं है तो दोनों जगह marksheet ही लगा दीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। समझ रहे हैं आप? तो जहां पर ये दोनों चीजें मांग रहा है दोनों जगह marksheet लगा देंगे। जो लोग जिनके पास बीए का डिग्री होगा वो वहीं पे लगा देंगे, जिनके पास प्रभाकर होगा वो अपने लास्ट ईयर का यहाँ पे लगाएंगे, या प्रभाकर के अलावा और कोई भी चीजें हैं जो कि अर्हता में है तो यहाँ पे लगाएंगे। प्रभाकर याद रखिएगा सिर्फ और सिर्फ एक ही जगह आपका काम आएगा, उसके अलावा ना ही टेंथ में लगाना है आपको, ना ही इंटरमीडिएट के जगह लगाना है। इसके बाद दो तीन चीजें और पूछी जाइए, क्या है वो जरा समझिएगा। इसके बाद आपको ए, कई लोग एमए के लिए कंफ्यूज है, एमए में क्या करें, हमने एमए नहीं किया है, छोड़ दीजिए। कई लोग कह रहे हैं बीएड है, बहुत लोग बीएड नहीं किए होंगे म्यूजिक से और बीएड मांग भी नहीं रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। बी बीएम म्यूजिक में कहीं नहीं मांगता है, बीएड जो है वो संगीत से आपका कहीं नहीं मांगता है। तो अगर बीए नहीं बीएड नहीं किए हैं तो छोड़ दीजिए। कई लोग कंफ्यूजन है कि अदर्स डॉक्यूमेंट मांग रहा है, जब आपके पास कुछ अदर्स डॉक्यूमेंट है तब आप दीजिए। अब कई लोग क्या किए हैं, इसको भी छोड़ दीजिए, अगर अदर्स कोई डॉक्यूमेंट आप नहीं देना चाहते हैं, जरूरत ही नहीं है देने की, आप क्यों देंगे। अब कई लोग बीएड की जगह भी अपना फोर्थ ईयर या थर्ड ईयर लगा दिए, क्यों लगा रहे हैं, कोई जरूरत ही नहीं लगाने की ना, गलती हो जाएगा ना, हो सकता है आप किसी चीज के लिए फॉर्म अनएक्यूरेट में आ जाए, रिजेक्ट हो जाए तो क्या करेंगे, कोई जरूरत ही नहीं है। तो ये सारी चीजें से बचिए, एमए नहीं है मत न, नहीं लगाइए। आप पेपर वन देंगे, पेपर टू नहीं देंगे, जब टीजीटी की वैकेंसी आएगी उसके लिए एप्लीकेबल होंगे आप, पीजीटी के वैकेंसी के लिए एप्लीकेबल नहीं होंगे, सिंपल सी बात है। बीएड की कोई जरूरत ही नहीं है, अदर डॉक्यूमेंट कोई जरूरत ही नहीं है, छोड़ दीजिए। उसके बाद उसके अलावा आगे बढ़िए। बाकी ये सारी चीजें आप समझ लीजिए कि सर्टिफिकेट यहां पर आप समझ लीजिए कि हाई स्कूल और बोर्ड एग्जाम जो आपने ट्वेल्थ में दिया था उसी का लगाना है। ये यहां पर भूल कर भी प्रयाग संगीत समिति का फोर्थ ईयर या थर्ड ईयर नहीं लगाइएगा, ये सिर्फ एक ही जगह लगाना है। कहाँ लगाना है, ये यहां पे लगाना है जहां पे आपसे आपका बीए का मांग रहा है, जहां से आप जहां पर आपका आपका बीए का मांग रहा है। तो ये सारी चीजें कंफ्यूजन थी, इसको आप दूर कर लीजिए। इस वीडियो को हो सके ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए। और एक और बात मैं यहाँ पे कह रहा हूं, अगर आपको म्यूजिक में ही अपना फील्ड करना है, म्यूजिक को ही आगे लेके चलना है, तो बारहवीं के बाद डिप्लोमा, इस तरीके का डिप्लोमा नहीं करना है आपको। अगर आप ये सोच रहे हैं कि हम कुछ और विषय पढ़ रहे हैं, जैसे हम साइंस पढ़ रहे हैं, जैसे हम हिंदी पढ़ रहे हैं, इंग्लिश पढ़ रहे हैं, उसके साथ अगर हम कुछ कर ले तो ये डिप्लोमा आपके लिए बेस्ट है। लेकिन बारहवीं के बाद अगर आप इस तरीके का डिप्लोमा करना चाहते हैं तो मत करिए, इससे बढ़िया होगा ग्रेजुएशन कर लीजिए। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं, क्योंकि बहुत सारी ऐसी वैकेंसी आ रही है ना जिसमें ये डिप्लोमा सर्टिफिकेट, जो ये डिप्लोमा सर्टिफिकेट है, ऐसे डिप्लोमा सर्टिफिकेट का मान्यता ही नहीं दी जा रही है। जैसे अभी एक EMRS की वैकेंसी आई है, उसमें सिर्फ वही बच्चे फिल कर पाएंगे जो कि बीए किए होंगे म्यूजिक में, जो कि बीपीए किए होंगे, बी म्यूजिक किए होंगे, ग्रेजुएशन किए होंगे। तो इस तरीके का अगर आप कोई डिप्लोमा सर्टिफिकेट करना चाहते हैं तो अगर आप छठवीं सातवीं में हैं, एकेडमी के हैं, तब आप कर सकते हैं। ट्वेल्थ के बाद अगर आप म्यूजिक में ही अपना करियर बनाना चाहते हैं तो इस तरीके का डिप्लोमा सर्टिफिकेट ना करिए, इसकी मान्यता धीरे धीरे खत्म हो रही है। आप इसके जगह बेहतर होगा कि आप ग्रेजुएशन कर लें। बाकी इसको साइड से करना चाहते हैं क्योंकि आपके पास एक म्यूजिक भी ऑप्शन रहे, तब आपके लिए ये बेस्ट है, क्योंकि अभी भी बहुत सारी जगह इसको मान्यता दिया जा रहा है। जैसे दिल्ली की जो वैकेंसी है ये DSSSB की, वहां भी इसको माना जा रहा है। कहने का मतलब है कि ट्वेल्थ के बाद अगर आप म्यूजिक में करियर बनाना चाहते हैं तो ये सर्टिफिकेट ना करिएगा, सिर्फ और सिर्फ अगर म्यूजिक में बनाना चाहते हैं। बाकी साइड से करना है तो अभी भी जो ये क्या है, बेस्ट है। सारी चीजें आप समझ गए हैं। कुछ भी कंफ्यूजन होता है, दिक्कत होता है, आपके पास हमेशा हमारे ऑफिस का कॉल टोल फ्री नंबर होता है, चलिएगा तो इसको नोट कर लीजिएगा, 9005102878। कुछ भी दिक्कत हो इस ऐप से जुड़ी हुई आप यहाँ पे संपर्क कर सकते हैं। क्लासेस स्टार्ट हो चुकी है, Bihar STET की भी और बीपीएससी की तो क्लासेस चली रही हैं, अब खत्म भी होने वाली है। बाकी सारी चीज़ें आप हमारे एप्लीकेशन से जुड़ के ले सकते हैं जानकारी। अभी तक के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।